हेलो डियर फ्रेंट्स वल्कम टू एमकेट्स एम सेहा सिंगाथिया और आज हम इस वीडियो के अंदर बीर्ड सेकेंड यर का जो हमारा पेपर थर्ड रहता है बीर्ड सेकेंड यर का जो हमारा पेपर थर्ड रहता है जिसका नाम है देखें यहां पर दिया भी गया है ग्यान एवं पाठ्यग्रम तो बीएड द्वित्यवर्श का जो हमारा पेपर थर्ड है उसकी फिफ्ट यूनिट यह हम करने जा रहे हैं यहाँ पर और हम यहाँ पर निभधात्मक प्रशन केवल करेंगे क्योंकि सारे के सारे निभधात्मक प्रशन अगर हम कर लेते हैं तो वहाँ लगूत्रात्मक और अति लगूत्रात्मक प्रशन भी इनी निभधात्मक प्रशनों के अंदर से निकल करके आते हैं उनका छोटा format में यह कुछन्स बनते हैं तो देखिए यह जो यूनिट फिफ्ट है थोड़ी सी टेक्निकल यूनिट है टेकनिकल इंद रसेंस की यहाँ इस यूनिट को जो है इग्नौर करते हैं लेकिन एक्जाम टाइम में नमबर आफ केशन इस यूनिट से काफी रहते हैं और इस जो यूनिट है इसके अंदर जो टॉपिक्स हैं वो ऐसे हैं कि हमारा इस पेपर के अंदर कॉन्फिदेंस को लूज कर देते हैं अगर यह टॉप जो हमारा पहला कोशन है फर्स्ट कोशन हमारा कहता है कि राष्टरिय पाठ्यकरम की अवधारना को सपस्ट कीजिए इसकी अवशक्ता घटक और विभिन्स तरों पर शिक्षा के उदेशों का वर्णन कीजिए अब देखिए राष्टरिय पाठ्यकरम की जो अवधारना है अब इसमें तीन-चार कोशन्स, तीन-चार लगुतरात्मक और अती लगुतरात्मक प्रश्णों को मिक्स करके एक ही कोशन्स रहा गया है, इसमें हमारा राष्ट्रिय पाथ्यक्रम पूर आच्छे से कंप्लीट हो जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अर्थ और परिवाशा राष्ट्रिय पाथ्यक्रम से तात्रिय ऐसे पाथ्यक्रम से है जो प्रात्मिक और माध्यमिक शिक्षा के लिए केंद्रिय पाथ्यक्रम को दर्शाता है यानी जो भी हमारा प्रात्मिक अक्षा है और माध्यमिक शिक्षा है उसका जो एक केंदरिय पा्ठेकरम है उसे हम जो तरफ हम है हैं त्री पा्रियायन का दर्ब्रे करें गया है तदा पड़ते चात्र के लिए कम से कम शिक्षा के स्तर को सुनिश्चित करता है कि कम से कम कितना शिक्षा का स्तर उसे किस कख्षा में गेन कर लेना है कितना उसे सीख लेना है उसे सुनिश्चित करता है इसके अंतरगत संपूरन देश में 10 प्लस 2 प्लस 3 की शैक्षिक विवस्ता की गई है 10 वी तक उसके बाद 11 वी बारवी दो साल और उसके बाद 3 वर्ष की हमारी ग्राजवेशन 10 वर्षिये विद्याली शिक्षा में 5 वर्षिये प्रात्मिक शिक्षा होगी और निती वर्षिये उच्प्रात्मिक शिक्षा निती वर्षिये नहीं यहाँ पर 2 वर्षिये है ठीक है जी पांच वर्षिये यह हो गए तीन वर्षिये हमारी हो जाएगी यहाँ पर तीन वर्षिये होगा निती नहीं यह तीन है तीन वर्षिय उच्प्रात्मिक शिक्षा और दो वर्षिय माध्यमिक शिक्षा के स्तर निश्चित किये गए हैं तो इस राष्ट्रिय शिक्षा करम के द्वारा समपूरन देश में सैक्षिक त्रिस्टी से समानता लाने का प्रयास किया गया कई राज्या का अपना अलग अलग सिस्टम नहीं होगा बलकि पूरे राष्ट्र का एक जैसा सिस्टम चलेगा राष्ट्र ये पाठेकरम से सबीस तरों पर विद्यार्तियों की पूरव निर्धारित शैक्षी कुप लगदिया संभव हो सकेंगी कौन सोर्ड पॉसिंग कहते हैं कि कोपर पाठेकरम उन शीखने के अनौबव का प्रतिनी दित्व करता है जो सीखने वालों के लिए मूझ आ समान विक्तिगत आवशकताओं परेड़न और हमारी समाजिक और नागरी जो जन तंत्रिय समाज की सदर्श्यता के कारण होती है अब बात करते हैं रास्ट्रिय पाठेकरम की विशेष्टाइं क्या है तो देखिए रास्ट्रिय सेक्षिक अनुसंधान एवं परसिक्षन परिश्द यानि कि NCRT द्वारा रास्ट्रिय पाठेकरम की निम्नांकित परिश्द यह पाठेकरम स्विक्रत सिद्दान और मुल्यों की सीमावे रहकर लोच शील और गत्यात्मक यानि इसमें कमियां निकाल करके उसे सुधारा जा सकता है ठीके जी ऐसा नहीं कि यह बिल्कुल स्थिर है बलकि यह परिवर्ट तंशील है इसमें समाजिक न्याय प इसमें त्री भाषा सुत्र को अपनाए गया है यानि कि जिसके अंदर एक फॉर्डे लिंग्वेस हो जाएगी एक हमारी जो है रास्ट्रिय भाषा जो है हमारी हिंदी हो जाएगी एक मत्र भाषा हो जाएगी ठीक है चलिए जो मदर टंग हो जाएगी बिल्कुल सही मत्र और नेक्स बात करते हैं पीफ्ट इस पाते क्रम में सौंध्रया अनुभूती के विकास से तुम धुक्छ विश् Hamm, को श्थान दिया गया है ताकि हम प्रकरति के सौंध्रय को मनुष्ये के सौंध्रय को हड़ त्रही के सौंद्रय इक अनुभूती आ परिदिया हो लिख किया गया है और इस पर्ढों में नयतिक शिक्षा को विशेष स्थान दिआ गया है ये तो थी इसकी विशेष ता तो अगर चोटा कोशन आतेedar केbalanced राष्ट्रि यह जो परण्रेट राधार राष्ट्रिये चोड़ाथ था वह संकुचित। उसका आधार संकुचिक था वो एक limited way में था लेकिन अब जो है हमें रास्ट्रिय पाठेकरम की आवश्रक्ता जरूरी है प्रक्चलित पाठेकरम में पुस्तक किया और सेधांतिक ज्यान पर बल देने के कारणी आवश्रक है यानि जो प्रक्चलित पाठेकरम में पहले को उस टर नहीं है इसलिए तके ज़रूरत है और प्रक्चलित पॉड़ है वह बात करते हैं राहस्ट्रिय पाठेकरम की घटण द्रसक ah तो देखिए खेल यानि कीषादी रिक शिक्षा इस का ऐगटक है तकनिकी और नहीं तरफ तो तकनिकी है और एक तरफ आमारी संस्ट्रेती है दोनों के बीच में गहरी घाई लग्रशाओं का विकास मीडिया और सेक्षिक प्रध्योगी की परपरियोग कार्यानुबह शिक्षा और परियावन गणित शिक्षन पुप्यूटर और विज्यान शिक्षा तो यह सारे इसके घटक हैं नैंत्र के अंतर्गत विद्यन स्तरों पर शिक्षा क्या किया उदेश हैं। यह बैरी इंपॉड़न है। प्राथमिक सतर पर हमारी क्या उदेश होंगे नैश्ट्रेम्ब्रक के अंदर। तो देखिए मत्रभासा का ज्यान कराना. प्रारंबिक पहली से पांचवीग गक्षा तक हम क्या करें, मतरभासा का घ्यान कराओ, अंको का घ्यान कराएं, राश्ट्रेय प्रतिकों के ब्रति संमान कर् treaty भावना का विकास करियेगा, शारीरिक्षम के पती साकारात्मक दृष्टिकोर्ण विक्सित करें विज्ञान और तक्निकी के प्रती यानि विज्ञान सिखाना नहीं है बलकि विज्ञान और तक्निकी के प्रती हल्का सा टॉप देखरके उनमें लगाव क्रियेट करना है सचता की आदतों का विकास करना जागुरुकता के प्रति जागुरुकता उत्पन करना ठीके जी चलिए आगे बात करते हैं उच्प्रात्मिक स्थर पर उच्प्रात्मिक स्थर पर कक्षा 6-10 तक क्या होगा चात्रों में समय जन शक्ति का विकास करना राश्ट्री एकता की भावना का विकास करना चात्रों क द्वित्य बाशा का ग्यान कराना विज्ञान तकनी की परियावरण के प्रति सजग बनाना सविधान और प्रजात अंतरात्मक्त जो सिस्टम है उसे उसका ग्यान कराना और अगर हम माध्य मिक्स तर पर देखें तो माध्य मिक्स तर पर क्या होगा शात्रों के जीवन और कार देखे सिंपल सी बात राश्ट्रिये सिक्षानीती 1966 मारग निर्देषों के अनुसार राश्ट्रिये सेक्षिक अनुसं़धान एवम परशिक्षिक परिश्ण द्वारा दस वर्षिय समन्न पाठेकरम का निर्मान किया गया इसके अंदर गत इस राश्ट्रिय पाठेकरम को विभिन प्रदेशों में लागू करयाने के प्रयास किये जा सकते हैं और इस विद्याली पाठेकरम की रूपरे का जो है वो निम्न लिकीत है तो देखे सिंपल सी बात इस अधि गम अभ उन्वव आदि आनंद के साथ खेलते खेलते अधिकंडव प्राप्त करना प्रदान करना आधि पर अदारित करके ज्ञान देना इस तर पर किसी भी विशंग की उप्चारिक शिक्षा की विवश्टा नहीं होगी ठीक है जी दूसरा होगा हमारा प्राकिन होगा इसके अंदर अगर समय का आवंटन देखें तो यह कहते हैं एक भाशा जो उसकी मातर भाशा हो सकती है या प्रादेश क्वाशा हो सकती है टोटल 100% समेंगा 30% समय आप उसको बाशा सिखाने में लगाए 15% उसे जनित सिखाने में लगाए 15% समय उसे से परियावरन शिक्षा सिखाने में लगाएं जिसके दो भाग्र होने चाहिए 20 प्रतिश आप उसके कारियान अन्भो उसे शिखाएं और 10 पर सेंट टाइम आप कलाया शिक्षा पो देवें उच्परात्मिक स्त्र पर देखें जो 3-7, 7, 8 तो इसके अंदर 3 वाषा हैं करे अनुबव पर 12% समय लगाएं कलाशिक्षा पर 10% और स्वास्त्य और साधिरिक शिक्षा पर भी 10% सबसे ज़्यादा तीन भाषाओं पर समय लगाना है और माध्य मिक्स तर अगर हम देखें माद्य मिक्स तर हमारा जो है इसके अंदर अगर हम देखें तो तीन भार्षाएं इस पर 30% गणित में 13% विज्ञान में 13% समझिक विज्ञान में 13% कारेंबव में 13% कला सब्सक्राइब इस तरह करें अधिकम के न्यूंतम सतर के पर्तिमान स्थापित करना यानि कि कितना अधिकम किस एच के अंदर बिल जाना चाहिए ये नियुंगतम्स्तर का प्रतिमान स्थापित करना इसके अंतरगव शामिल है अध्यापक और अध्यान में सुधार के लिए विद्यालों में चरही परक्रिया के रूप में मुल्यांकन शुरू करना और परिक्षा में सुधार करना जन्जातिय लोगों और शेक्षिक रूप से पिछड़े अल्पसंग्यक वर्गों की सम्रद संस्कृतिक विश्ष्टता को दृष्टिकत रखते हुए संस्कृति विशेष के पाठिकरम और सामगरी का विकास करना ताकि उनके संस्कृति में भी जो है उनकी पैचार बनी रहे शेक्षनिक प्रश संस्थाओं के लिए स्वाहितता की बावना पैदा करना यानि खुद से वह कुछ दिसीजन ले पाएं और खुद से मेनेजमेंट कर पाएं शिक्षकों में विशाइकता का विकास करना नवीन विचारों और प्रक्रियाओं को प्रचाइद करने और संसाधन जुटाने के ल ब्रचाइख फ्राइटनों और जंता में सयोग को बढ़ाना यानिकी नएके वल्हसरर कारी चीजयंकारी चीजय कांकरे बलकि प्रैवेट और स्वचिक प्रेथन बी sticky कि द्वारा जंता के द्वारा सयोग भी उसमें लेना चाहिए चाहिए अगे अगर बात करें सेक्षिनिक कारेक्रम और प्रशिक्षण पैकेज त्ययार करना और उनका प्रसार करने के लिए जागरुपता पैदा करने के लिए अधोनित सुछना परदविगी का प्रभाद का प्रयोग करना इंवेंशन कारेकरमों को सम्मिलित करना शिक्षा के विबिन्स तरों पर व्यवसाइक यहां पर हमें बात करना है कि वर्तमान जो पाठेक्रम है उसमें कौन-कौन से दोश है सबसे पहले तो हमारा जो पाठेक्रम है उसका श्वभाव पुस्तक याद करने पर पुस्तक का रट्टा वाणने पर जोर देते हैं यानि कि इसमें पुस्तकों की भरमार है हमारा वर्तमान पाठेक्रम मनोविज्यानिक और निश्क्रिय है हमारा वर्तमान पाठेक्रम अनुप्योगी है वर्तमान पाठेक्रम अनावशक विश्यों के बार से लदा हुआ है वर्तमान पाठेक्रम परिक्षा के इंद्रत है और वर्तमान पाठेक्रम में इतने ही नहीं अनेग दोस हो सकते हैं नीचे हम सभी दोस्तों के विश्यों पर विस्तार से चर्चा करेंगे सबसे पहला तो यहाँ पर की अध्यापकों का एस सहयोग सबसे बड़ी दिक्कत है यह इसके अंदर आप लिख सकते हैं कि पाठेक्रम निर्माण में अध्यापकों कोई सहयोगी नहीं लिए जाता है तो सिंपल सी बात है कि अध्यापगी एक इसा बेखती होता है जो विध्याले के जीवन और समाजिक जीवन दोनों का अंबो उसके पास होता है तो अगर उसका पक्स जो है उसका सयोगी ने लिया जाएगा तो पाठेक्रम हमारे लिए उपयोगी बनेगा इस तो कि यह सुवा लेकिन आज हम सिरफ उसके शिलेबिस पर ध्यान देते हैं उसको रटा लगाते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए और जो आज का पठेक्रम है वह सैदांतिक है और एवेवारिक है हम सिरफ पुस्तों को रटवाते हैं ठीक है लेकिन एक्ट्वल के जो अन्वव है वह हम प्रदान इसका जो आधार है कैसा औरहर जी संकूचित आधार है और जो हमारी रूप्रेख करो उसके बाद सिधा उनको जो है अपनी लाइफ में धग्यल दिया जाता है जीवन के साथ संबंद नहीं है बिल्कुल सही आज के जो पाठेक्रम है उनका जीवन के साथ जो इनके सामने प्रॉब्लम्स आने वाले हैं उनके सॉलुशन में वो किसी भी तरह का जो है रोल नही है व्यक्तिकत भिनता की उपेक्षा यानि एक दार्षनिक एक विग्यानिक ने जो जो चीजें जो सिधां जो मुले डिसाइड कर दिया आज विच्छे सर्फ वहीं पढ़ते जा रहे हैं व्यक्तिकत भिनता क्योंकि प्रते एक टॉपिक पर हर विक्तिके अलग-अलग जोद नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके उनके दिमाग में उनका वो पुस्तक से हटकर होता है सहसबंद का अभाव देखिए जितने भी सब्जेक्ट्स हैं वो अलग-अलग पड़ रहे हैं लेकिन हर एक सब्जेक्ट हर दूसरे विशे से जुड़ा हुआ है तो जो सहसबंद का उसका आँज हमारे पाते क्रम में अभाव है यानि कि जैसे देखे साइंस लेने वाला बच्चा साइंसी लेता है आर्ट लिणे वाला बच्चा आर्ट लेता है बलकि arts के सभी विश्य साइंस के सभी विश्यों से कही न कहीं जुड़े हुआ है जो language ले रहा है literature ले रहा है वो भी कहीं न कहीं हर विश्य से जुड़ा हुआ है लेकिन आज जो science में जाएगा वो literature नहीं ले सकता है जो literature में जा रहा है वो science या commerce नहीं ले सकता है तो इस तर जो है क्वार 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 में बोया जाता है तो हमें भारत की भविश्य पर तरस आ जाता है गेहों क्वार में बोया जाता है इसकी जानकरी तो खेत में गेहों बोते हुए समय हो जानी चाहिए नेकी चार पाई पर उस तक रखते हुए ठीक है तो सिंबल सी बात है कि अनु उन शात्रों के सामने प्रकाश रहता है जिह विश्विग दैलें से अन्देरा रहता है कि 2 अर्थिक्षमताविश्विद्य दैले में जाने से रोकती है अनावर्शक विश्यों का भार आज हमें हमारे उपर लाद दिया जा रहा है पाठेक्रम की निश्क्रियता है पाठेक्रम चेंजबल नहीं है रचनात्मक्ता नहीं है स्रजुनात्मक्ता नहीं है पाठेक्रम का परिक्षा केंद्रेतोना सिर्फ परिक्षा को ध्यान में रख करके पाठेक्रम बनाया जा रहा नगी जान प्रक्त करने क्ali sorry should say अग्ला प्रश्ण व्आर सुधार की नवीन समस्वा की विवेचना इट्वे बारत योगों के पाठे करम व्योंगों के शुक्षा उपर क्रिया है उसका उसके वारे में शुदाना है उसके और आमें टिपने लिखनी हैं तो चलिये बात करते हैं हमें अपने सामनेस करने दो ही लखु effe जब पड़न करना ऊठ्य लोगों की कमिध नोक्रियों में घपते चले जाते थे और जब शिक्षितों की संहें अदिक हो गई है इसलिए बेकारी acknowledge बढ़ना स्वाभाविक है नोकरी नयव पाने वाले शिक्षित व्यक्ति अपने को करम हिन अभागा और व्यर्थ समझने लगता है कितने लोग नोकरी से निराश हो जाने पर समाज विरोधी तक्निकों से धन कवाने पर उतारू हो जाते हैं आज कल का पठेकरम और साथी ब्र समझाओं का बढ़ जाना स्वाभाविक है समझाओं का बढ़ना प्रगति शीर्ता का धोतक है पर प्रगति शीर्ता आती है उन समझाओं के समाधान से किसी विदेश के समझाओं का समधान वहां के नागरिकों की कारेकुषलता पर निर्वर करता है और कारेकुषल नागरि करने के लिए सबसे पहले हमें अपने पाठेक्रम में सुभार लाना होगा बैसिक सी बात है कि हमारी शिक्षा अब भी लौड मुईकाले द्वारा शिक्षा निर्देशित मारग पर ही चल रही है अलांकि हमें स्वतांद्र वे 69 यह से उपर हो चुगे हैं इसके कुछ रीजन्स है पहली बात तो विद्यार्थियों की गरीबी देखिए हमारी यहां शिक्षा प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की दर्शा भी अने देशों अन्य देशों की प्रिक्षा ठीक नहीं है मैंगे पाठे प्रम जैसे जिनके लिए जो करनों को करीदना है शिक्षन शुल्क देना है तो वह लेना ही पाते हैं हमारी विद्यार्थन देखिए बच्चे भी निडदन है और हमारा देश भी इतना निर्दन है कि वो भोजन वस्तर आधी देने की जो अरेंजमेंट से वो भी पूरी तरीकेशन नहीं कर पता तो वो शिक्षा का स्तर कैसे उंचा उठाएगा पुरानी परिक्षा परनाली परिक्षा परनाली हमारी पुरानी है विद्यालियों की साधन हिंदा विद्यालियों में साधन ही नहीं है पुराने संस्कार आधर्शवादी पुराने अध्यापक चात्रों में चात्रों को अधिक से अधिक नियंत्रन रखना चाते हैं वो उन् प्रमुक आयोगों ने अपने अनुशन शायं दिए अपने अपने सुझाव दिए हैं तो सबसे पहले माध्य मीड़िष इचा आयोग जिसकी स्थापना 1913 में हुई इसके कुछ पसे पहला सुझाव है बालकों के सरवागिन विकास के लिए पाठे करम में प्रयाप्त क्रियाओं को स्थान दिया जाए यानि कि सरवागिन विकास करना है इसलिए अलग-अलग बहुत सारी क्रियाओं जो हैं पाठे करम के अंदरगत बच्चों को करवानी चाहिए पाठे करम नमनिया और परिवर्तम शीर होन लाइ जा सके differ in आई क्या पाठीकरम्का माजिद जीन से संबंद Johnny ना चाहिए बालक की जन मजाद में सदुप्यों का सव्वन होना चाहिए एक दूसरे से विश्यों का अई दूसरे से सपूरण से संबंदруз सोंना चाहिए और और इसमें जीवत्वों पार्जन का गुणोना चाहिए यानि एक बार जिसने पढ़ लिया वो कम से कम इन फ्यूचर अपने पूरी लाइफ के अंदर कभी भूखा नहीं मरेगा ऐसा भी उसके अंदर प्रावधान होना चाहिए अचारिय नरेंदर देव समीती उनिस तरेपन में इनके सुझाव क्या है उत्रप्रदेश सरकार ने अपनी इमांदिमेक शिक्षा को सम्मुनत बनाने के लिए अचारिय नरेंदर देव समीती का गठन किया और इस समीती ने पाठेग्रम में सुधारे तु निमनलिकित समीती का हे और यहतिक गोर मानवियों को भी श्थापित होने चाहिए जो विद्यार्थियों को निकी हुआको्य उनकी विश्चाव ग्राइन Müller, लृष मुनियों, स्था कोथा क्जारा प्रियों करें ब्यार्य-ब्रेंदिम, नेगार्यम काहिए समीत्य होuden का म्यामिती पक संस्क्रेट का अध्यान अनिवार्य बनाए जाए अधर्स पाठे पुस्तोंगे की रचना विशे विशेशग्यों के द्वारा की जाने चाहिए और मनोविग्यानिक पहलूप पर अधारित ये स्लेवर्स हमारा बनाया जाना चाहिए कोठारी आयोग ने सुज़ाव दिया है 1906 इस वी में पाठे करम विइक्सित करने हैतों पाठे चर्चा पर सोध को प्रक्षांद दिया जाना चाहिए पाठे करम् के सकल संचालवल्य नितुर शिक्षकों के लिए निछदेश्यू स्तिका बनाई जानी चाहिए पाठे करम साम बंद में कित मतर किया है एक ब्लब्स होना चाहिए जिसमें एक सिट टक पाटे क्रभ में बाथ कमें गनित और रज़्त पुल्यों को रखा चाहिए लोवर सेकेंडरी स्तर इसमें आठमी से दसमी इसके अंदर तीन भाषाइं हो जाए ग्रित्विग्या इतिहास भूगोल नागरिक शास्तर कला कार्यन बोव समाचेवा शारीरी शुक्षा नेतिक धार्मिक आध्यात्मिक मुल्यों से युक्त बुगरव शास्तर और इनमें से कोई तीन विश्यवों चूस कर लें और वाकी दो भाषाय रहनी ही रहनी चाहिए तो भारती शिक्षा आयोग के सुझावों का क्रियानवन की अगर हम बात करें कैसे क्रियानवन किया गया तो इसके अधार पर इसके क्रियानवन है तु 1968 मे एवन सुयोग यह वक और इूवतियों का निर्मान ना चाहिए जो राष्टरिये सिवा और विकास के प्रति समर्पित हों शिक्षा निति के पांच लक्षों को निधारित कियागया समाजिक परिवर्तन को तीवर करना शिक्षा को समाज की आवशरत्यों से जोड़ना और व्यापक ग्रूप से पूरे देश में लागू करना जिसमें दस वर्षिय समाने शिक्षा, दो वर्ष की विभिन जो है उच्चतर माधिमिक शिक्षा और उसके पस्चाद त्री वर्षिय डिग्री कोर्स ठीक है जी फिर उनिसो पिच्चतर इश्वी में राष्ट्रिय सेक्षी कनो संधान परिश्य ने एक उपागम पत्र के द्वारा कक्षा एक से दस्तक के लिए प्रस्तावित आदर्श पाठेकरम की भूपलेखा प्रस्तूत की और उसके पस्चाद जो है इसमें शिक्षा का प अधार पर इसमें कुछ मैत्वपुर्ण संसोदर और इसी फारिशें भी की इसमें सरवादिक मैत्वपुर्ण सुजावदा समाजोप्योंगी उत्पद्द कारे के संप्रत्य को हाइश्कूल पठेकरम में स्थान प्रदान करना उनिस सुस्ततर इश्वी में एक अन्या समी समीति प्लस टू समीति मदराश विष्व विद्यले के ततकालेन कुलपती डॉक्टर आदिश शिश्या की अधिक्सा में नियूप की गई जिसका कारे दो स्तर पर शिक्षा के व्यवशाई करन की समीख्षा करना था और इस समीति ने उत्तर माद्दी मिक्स तर पर शिक्ष देखें हम पढ़ क्या रहे हैं हमारा जो क्रिशन था हमारा जो कुष्यन था वह यह था कि भारत में अब तक शिख्षा के अंतर शिख्षा पाठेक्रम के अंदर क्यासे कैसे सुधार हुए कैसे कैसे वह दोलाब गुए तो वो हमें बताना है तो हमने 1968 पड़ी अब 1986 बढ़ दे हैं कि पूरे देश में एक समान राष्ट्रिय पाठेक्रम बनाए जाने और संचालित करने का प्रावधान भी इसमें नहीं था और पाठेक्रम की कोर पाठेक्रम से यूग करने पर बल द प्लस्तर अर्थार्थ 10 वर्ष तक की समाने शिषा में चात्रों को सभी विशे अनिवारी रूप से पढ़ने को अका गया है प्रात्मिक्स तरपर मात्रबाशा गनित पर्यावरन अध्यन को मेत्व दिया गया है उज़ प्रात्मिक और मधिमिक्स तरपर तीन भाषा हैं हि पंजाबी जो होती है अनिवारे रूप से पढ़ने या अन्य विश्व गणित विज्ञान समाजिक विज्ञान समाजिक विशे बालिकाओं के लिए ग्रह विज्ञान और नागरिक शास्त्र इतिहास गुगोल आदी विश्वों को एच्चिक रूप से स्थानापन किया ज प्लस टू स्तर पर लिए गए किनी तीर विश्वों का चैन करके सनातक स्तरियक अक्षा में अध्यान कर सकता है राश्ट्री शिक्षा निती 1986 में कहा गया है कि शिक्षा की पठेक्रम और परिक्रियाओं को सांस्कृतिक विश्वस्तू से के समावेशन के द्वारा अधिक स करना चाहिए और यह प्रतन करना होगा कि संद्रिय समझेश और परिश्कार के प्रतिबचे अधिक संवेधन शील हो कोई सैक्षिक उपलगदी पर ध्यार नहीं हो बल्कि जो है उनको शिक्षा में सांस्कृतिक तत्मों के युगदान को अमंत्रित किया जाए अब बात करत उल्ला न पर कंपक्तियों में इस बात पर प्रकास जा रहें कि अच्छे पर गया उदेशे पाठेक्रम को बालग कि चिंतनमन और तरक और विवे की अनियने आदी लेने की माश्यीत सकतियों का विकास करना चाहिए। पाठेक्रम को बालग की विभीन अवस्थाओं से सबंदे सबी आविशत्ताऊं मनोवरतियों और क्समताओं और योगेताओं के अनुसार नाना प्रकार किस रजनात्मक और रजनात्मक सत्यों का विकास करना चाहिए पाठे करम के बाल को पाठे करम को बालकों के सरवागिन विकास हेतु प्रेना प्रदान करनी चाहिए पाठे करम को मानल जाती के अनुभोवों को समिलित रूप से शपरस्ट करके संस्कृती और सब्यता का हस्तांतरन और विकास करना चाहिए पाठे करम को समाजिक और प्राकृतिक विझ्ञानों और कलाओं और धर्मों के आवश्चत ज्ञान द्वारा ऐसे कतिशिल और लचीले मस्तिश्क का निर्मान करना चाहिए जो प्रतेक प्रस्तितियों में साधन पूरण और शाहस्पूरण बनकर नवीन मुल्यों का निर्मान कर सके पाठेक्रम को ग्यान और खोज की सिमाओं को बढ़ाने के लिए अनवेश्कों का स्रजन करना चाहिए पाठेक्रम को विश्यों के बीच खाई को पाट कर बालग के साथ ऐसी क्रियाओं को प्रस्तूत करना चाहिए जो उसके वर्तमान और भावी जीवन के लिए उप्योगी ह अगर हम समान्य विग्यान के पठेक्रम की समीच्छा करें, तो सिंबल ची बाते एक माध्य मिक्स तरके पठेक्रम के अंदर निम्न लिखित बुण होने चाहिए, सबसे पहले तो मनोविग्यानिक था, मनोविग्यानिक सेदान्तों को ध्यान में रखना चाहिए, उसमें यानि कि जो वी वो शीख रहे हैं उसमें प्रवर्ति होनी जाहिए, लचीला पन उसके अंदर होना चाहिए, विवारिक जीवन से रेलेटेड होना चाहिए, मानसिक शक्तियों को उसमें विकास होना चाहिए, और द्रश्या स्रवे शांगरियों का बहुत आयांत से उप्यो से प्रयास करने का जो प्रावदान है वो बहुत ही कम किया कम रखा गया है स्वे अनुभव और करके सीखने द्वारा बालक आज नहीं सीख सकता है और इसमें क्रियात्मक और व्यवारिक कार्यों के लिए भी प्रयाप्त स्थान का अभाव है उदेशों को दृष्टिकत रख की शिक्षा है वो प्रदान नहीं करता है संकुचित द्रिश्टिकोन है और संभाय के व्यक्तिकत भिंता के अनुभवों के संपूरण ताके इस तरह के सिद्धानतों की अभेला और उलंगन किया गया है देखिए उप्रुक्त दोस्तों को दूर करने और आवशक सुधार क करने हैं तो निम्न लिखित पडियास जो है वो किया जाने चाहिए तो यह भी तीन-चार प्रश्णों का समावेशन किया गया है यहां पर इस प्रश्ण में यहां से बहुत सारे चोड़े चोड़े प्रस्ण मन चलते हैं तो देखिए चात्रों में विज्यानिक अभिवरत जो है द्यान में रखना चाहिए पाठे करम को सोदेश्य पुरण यानि उदेश्य के साथ बनाए जाना चाहिए और व्यक्तिकत भिंता यानि हर व्यक्ति अलग-अलग तरीके से सिकता हर एक के अलग-अलग विचार है तो इसके सिदान्त को भी ध्यान में रखा जाना चाह आते विज्ञान की भाषा प्रकिदिया और विश्यवस्तू विद्यार्ति की उम्र और उसकी ज्ञान की सीमा के अनुकुल होने चाहिए तो यह कुछ चीज़े हैं विज्यानिको मनोविज्यानिको अनुसंधान करता हूँ सभी को इसमें भागिदारी होने लगी और इनकी दो प्रकार की भागिदारी थी एक तो यह लोग विद्याले का संचालन वित और व्यवस्ता के लिए जिम्मेदार होने लगे यानि की कुछ न कुछ सायोग देने समय पर जिस से आवंशक्त परिवर्थन आए भी आगे बात करते हैं रास्टरीय पाथ्टिय प्रॉट्थेक्रम सरंचना 2005 की आवशकता और महत्व को स्पष्ट किजी देखे रास्ट्री पाथ्टेक्रम सरंचना 2005 जो है इसकी अवश्रता और महत्व को निर्थारित करने वाले विद्वा पर विचार करने के से पूरव ये समझना ती अवशक है कि पाठेक्रम एक ऐसी सरंचना है जो पूरणते विकास अवस्था में रहती है समाज और मानुवी अकाक्षाओं में परिवर्तन का परत्यक्ष प्रभाव पाठेक्रम पर पढ़ता है और पाठेक्रम में विकास करने की दृष्टी से पाठेक्रम परिवर्तन की अवधारना को बल मिलता है राष्ट्रिय पाठेक्रम सनेचना सन 2005 की अवश्यक्ता और महत्व को स्पस्ट करने वाले परमुक्त तत्यों का वर्णन निमन लिखिद रूप से किया जा सकता है ठीके जो हमारा राष्ट्रिय पाठेक्रम सनेचना 2005 थी उसमें नवीन तत्यों के समावेश के लिए इसकी अवश्यक्ता थी यानि कि पाठेक्रम सोधकारे और निश्कर्शों के द्वरा क्योंकि नई सिक्षा निति लाना एक बहुत बड़ा कारे हो जाता है तो क्यों न हम सिर्फ हमारे पाठेक्रम में सुधार कर दिया जाए ऐसा सोचा गया तो इसके लिए हमारा नया पाठेक्रम सनेचना बनाई गई और वो 2005 में आयी तो उसे राष्ट्रिय पाठेक्रम सनेचना 2005 का नाम दिया गया अब इसके आवश्रक्ता क्यों थी ताकि हम नवीन तत्थयों का समवेश इसमें करसकें जो भी इस रिसर्चेस उन्निस अचासी के बाद हुई है तो वो 2005 तक हम उसे अपलाई करसकें तो वो उन तत्थयों को समवेश करने के लिए जो है नवीन जो हमारा रास्ट्रीय पारट की सरंचना को समझा गया क्योंकि इसे पांच वर्ष पूरर राष्ट्रिया करेक्रम 2000 की इन पांच वर्ष्टों के अंदराल में पाठेकरम के विकास की बहुत प्रबल संभाव नहीं थी इसलिए पाठेकरम विकास और निर्मान के लिए तकालिन NCRT के अध्यक्स द्वारा प्रियास किया गया और रास्त्रिय पाठेक्रम सन 2005 की सरंचना की गई परिवर्तन के अनुरूप यानि जो जो चेंज़ेज आए हैं तो पाठेक्रम में भी चेंज करना पड़ेगा तो नेया पाठेक्रम तो लौच करना ही पड़ेगा चलिए आगे है मानुविय मुल्यों के विकास के लिए आज के समय में मानुविय मुल्यों के विचार और विकास के लिए शेक्षिक पाठेक्रम ही एक परमुक उप्योगिशादन है मुल्यों के गिरते वेस्तर और स्वार्थ पुरन भावना के विकास के लिए आवशक हो गया था कि सभी मुल्यों को जोडगर के नया पठेकरम बनाया जाए बाशाई समश्या के समाधान के लिए भारतिय शिक्षा में भाशा के स्वारूप के समश्या का जो है वो प्राचीन सरंचना जो है उसकी अवशक्ता अनुभव की गई कख्षा कख्षा शिक्षण के लिए कख्षा कख्षा शिक्षण में पाठेक्रम का महत्वपुर्ण स्थान होता है पाठेक्रम के प्रभाव का मुल्यांकन कख्षा कख्षण के समय ही होता है तो इसके लिए पाठेक्रम शिक्षण को प्रभाव पुरन बनाने के लिए राष्टरिय करेक्रम सन 2005 को प्रस्तूत किया गया आगी बात करते हैं चात्रक की संतुष्टी के लिए तो चात्रकी आवशक्ता और रूची को ध्यान में रखते हुए पाठेक्रम की रचना की जानी चाहिए चात्रकी रूचि इस तरह से पाठेक्रम का उनको उन सबी तत्यों को ध्यान में रखकर पाठेक्रम का निर्मान की जाना चाहिए इसकी आवशक्ता अनुभव की गई अभी बापकों की संतुष्टी के लिए शोध परिनामों के प्रयों के लिए यानि जो भी शोध के बाद परिनाम आई उन से प्राप्त नहीं हो रहे थे तो हमें नए पाठेग्रम की आवश्रता अनुबव हुई आगे बात करते हैं अगला प्रश्ण राश्ट्रिये पाठे चर्चा की रूप रेखा 2005 जो है 2005 में आई इस पर विश्तरित विवेचना कीजिए तो बहुत इंपोर्डेंट कर्शन बह उनने कहा कि पहले का जो दवजार चार सड़ी 2000 का जो पाठे चर्चा है उसका भगवा करण किया गया जो कि एक धरम निर्पेक्स राश्ट्र के लिए घातक है अते धरम निर्पेक्स राश्ट्रिये सेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिश्यद की कारेकारे नहीं सबा बुलाई गई 14 से जुलाई से 19 जुलाई 2004 तक यह सबा चली और इस सबा में यह निर्ने लिया गया कि 21 स्ताब्दी में आवशक संस्वधन करने की बात राश्ट्रिय शिक्षानिती 1984 में कही गई थी और 2000 में बने पाठे ग्रम में 5 वर्श 2005 में पूरे होने वाले थे इसी बीच वर्श 2000 में सुचना संचार प्रद्योगी की का समाज पर बहुत तेजी से प्रभाव भी पड़ा है कंप्यूटर की आधुनिक दुनिया तयार होने लगी तो इसके कारण भी प पाठे चर्चा की रूपरेखा 2005 में तयार की गई और इसे राष्ट्रीय पाठे चर्चा की रूपरेखा 2005 नैशनल करिकुलर फ्रेमवर्क 2005 के शुर्षक से दिसंबर 2005 में प्रकाशित किया गया और इस फ्रेमवर्क में कक्षा 1 से कक्षा 12 तक कब क्या क्यों और कैसे पढ़ जोगी आधुनिक भारतिय भाशा भी होगी अंग्रेजी होगी विग्यान गणित कला शिक्षा सामाजी कध्यान जिसके अंदर इतिहास भूगो राजिती विग्यान और अर्थ क्यास्त्र होगा स्वास्तिया और शारीरिक शिक्षा और कार्यानभव होगा सब्सक्राइब करें तो थोड़ा अलग पेच पर चले रहे हैं तो हम यहां पड़े कि ग्यारा से बारां के अंदर गत जो है यह विशे तो होंगे होंगे और तीन वह विशे अपने अनुसार ले सकता है तो विज्ञान वरग एचिक होगा इतिहास या कला वरग एचिक होगा ठीक है तो यह एचिक विशे भी वह ले सकता है बाशा की बात करें तो भारतिय समाज बहुबाशी समाज है इसलिए चातर-चातरहों के एक साथिक बाशाओं का ग्यान आवशक है इसी करण से रास्ट्र पाठिच्चा की रूप रेका में तीन बाशा हूं आसकीजेगा ती कुम्मिनिकेशन एन्वाइरमेंट उसे देना चाहिए इसके लिए सम्रद पाठे पुस्तक कक्षा पुस्तकाले और एक से अधिक भाषा में पुस्तके उप्लब्द कराई जाए साथ ही मीडिया सपोर्ट दिया जाए खिके जी और यह भी आवसक है कि भाषा शिक्षक की अधारभूत दक्षता भी होनी चाहिए जो भाषा शिक्षक है उसके अंदर वो अपनी लेंग्वेज में निपुन तो होना चाहिए तबी तो बच्चों को लेंग्वेज चिखा पाएगा गणित की बात करें तो चात्र चात्रों में उप्योगी गणिती एक्षमतां के व के भार स्वरूब जैसे तत्रों को मोडल की शायतर से समझाना चाहिए कि विज्ञान की बात करें तो विज्ञान इत्म ditमtaking को विकास करें आधूनिक समय में कम्प्ूटर की बात करें तो नितर्क और मैत्तवो को देखते हुए इसका आदेन चात्र के लिए अत्यान तावशक है कारे शिख्षा होनी आवने चाहिए सवास्टे और स्वास्थे और स्वास्थेश्चा बहुत है इंपोरेट है देखिए इस पाठ़ीजी टर्चा में कक्षा एक सही मात्रवाशा के साथ अंग के बिना लोग प्रबूद संपन और उच्छ क्रति के लोग नहीं बन सकते हैं और अपने कारेक्षेत्रों की सफ़ता की उन्जाइओं को हासल नहीं कर सकते हैं तो इस संबंद में हमारा केवल इतना निवेदन है कि हमारे देश में मात्रभाशा के परयोगी तो सभी को आवश सकता आज भी केवल 20 प्रतिशन लोगों को ही होती है इसलिए इसे अनिवारी विश्य नहीं बनाना चाहिए इच्छुक और मेधावी चात्र चात्राओं को कक्षा एक से ही अपनी मात्रभाशा के अधरिक्त राष्ट्रभाशा हिंदी और अंतरा स्रीय भाशा अंगरेजी क अधरिक्त विश्यों के रूप में और इन में उत्तिरण होना आवश्यक नहीं होना चाहिए इसमें बेदावी चात्रों को इन भाशाओं को शीख कर आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और सामाने चात्र दो अतरिक्त भाशाओं के अध्यान के बोच से बचेंगे तो चलिए यह थी हमारी पांचवी यूनिट जो हमने पुरी कर ली है आपके एक्जाम के लिए all the very best thank you